हमने गाड़ी लगा दिया है सोन बार्क और हम यहां तो जा रहे हैं पैदल आगे हमें पहुंचना है गोरी गुन तक तो हमारी यह तरफ शुरू हो चुकिया गाई हेलो गाईज वेलकम टू मैं न्यू व्लोग आज हम लोग जा रहे हैं केदारनाथ हम लोग हैं सोन मर्क में हमने अपनी गाड़ी सोन मर्क में लगा दी पार्किंग वहां काफी अच्छी खासी है उससे पहले गर रामपूर पढ़ता है वहां भी पार्किंग है अगर आपको जैम मिलता है तो आप रांपुर की पार्किंग में भी अपनी गाड़ी लगा सकते हैं और फिर वहाँ पर एक स्कैन होगा जो आपने रेजिस्टेशन किया होगा रेजिस्टेशन स्कैन होने के बाद आपको एंट्री मिलेगी फिर आप आएंगे इस पुल तक इस पुल के बा यह सामने आप जो गाड़ियां देख रहे हैं यह आपको गौरी कुंड तक ले जाएंगी जिनका किराया फिक्स है पचास रुपे गौरी कुंड यहां से करीबन चार से पांच किलो मेटर दूर है गाइस हम पहुँच चुके हैं गौरी कुंड थोड़ा सा ट्रैफिक था तो हम पैदल जा रहे हैं आगे तक और अब यहां से हम शुरू करता हैं अपनी केदानाथ के यातरा बोलो जय बाबाद राइस यह लिखा हुआ है कि दानाथ 16 क्लो मेटर मैं सोचता हूं कि यह बल्कु जूट लिखा हुआ है आप कमेंट करके बताएं कि यह सही लिखा हु हुआ है अगलत लिखा हुआ है तो कि निकलो है कि यहां पर घोड़े मिलते हैं कि बहुत सो लोग यहां से गोड़े और खच्चरों से सवारी करते हैं नीचे काउंटर भी है जान की पर्ची गटिए गाइस हमने दिंडा ले लिया है अपने सपोर्ट के लिए हमाई सपोर् करने के लिए हमारे मंदाखनी नदी बहा रही है और भीड इतनी नहीं है लेकिन हाँ थोड़ी बहुत है लेकिन जब भी आप चलें इन खच्चरों से बचके चलें हेलो गाइस हम लोग करिबन एक डेट किलोमेटरों पर आज चुके हैं और आप हमारे पीचर देख सकते है कि गोड़े और खच्चरों की लाइन लगी वही है और पब्लिक इतनी जादा नहीं है फिर भी काफी है लेकिन बहुत से लोग जो फुद चल भी सकते हैं यात्रा कर सकते हैं वो भी गोड़ों को अफ्योग कर रहे हैं पिछली साल कई हजार गोड़े मारे गए थे इसमें गोड़ों को चा कसूर था विचारों को इंतना ज्यादा इन से काम कराया जाता है और इस तरह से बच्टे आते हैं अर्थ दिखेए कितनी खतरनाक जगह पे हम हैं जोड़ा यह देखेगा अक अबला दो अन्दभाए यह गोड़े बिलकुल चटके चलते हैं आँ आँ चोनों कि शुपजी जो हैं, उन्हें पशुपतीनात भी कहा जाता है, पशुपतीनात का मतलब है, जिन देश्डाओं को पशु प्रियैं हो, यहीं नहीं हर पशु, बोले बाबा को प्रियाः है, और लोग आधे तीर्ष पे हैं यात्रा करने, लेकिन एक पाप कमा के चले ज इसे इन विचारे गोड़े को दो की जान चली जाती है इस बढ़ चुकी है बीच में बारिश यदानाथ में किसी भी टाइम बारिश आ सकती है तो आप अपना रेंकोट लेके चलें अभी हम रुके हुए एक छोड़ी सी इस शौप पे और हम लोग सोच रहे हैं कुछ खा भी लेता है इतने बारिश करता है और ये थे हमारे पहले वीजूल्स रामबाडा के देखने में ही बहुत जादा खतरनाक लग रहे थे ये जो आप सामने जगे देख रहे हैं यहां कभी एक पूरा शहर हुआ करता था जो पीछे साई बार ने तबहा कर दिया आप साई भार थे एक दोडे पाले बार देखने खेले लिए बार रहे रहे हैं ए खे बार रहे जो उप ए रहे हैंनो घंडिशा एक रहे हमारा ओड़ा आप गर्ड़ा है वेज्टिश बारर के शिदिए लिए क्रांबाड़ा है जो अँड़ पलादाग। कर दो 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 कर आप देख सकते हैं कि राम बड़ा आज भी वैसा ही है इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है रास्ता भी दूसरी तरफ से बना दिया गया है 16 जून की वो रात जो यहां के लोग और जोग लोग यहां मौजूद थे कभी नहीं भूल सकते बहुत ही विशाल पानी का सैलाब आया और यहां दस मिनट के अंदर सब कुछ तबाह कर गया यहां 20 स्यादे होटल, 100 स्यादे दुकाने मौजूद थी कई हजार लोग यहां पर मौजूद थे जिनका आस तक पता भी नहीं चला तो गाइस यही है वो जगे जहां पर बहुत सारे होटल मौजूद हुआ करते थे सोले जून की रात विशाल पानी का जो सैलाब आया जो नदियों ने उफान लिया उससे पूरा रामबाडा बह गया जो लोग होटलों में मौजूद थे वो कुछ पाहडों के उपर की तरफ भागे वो लोग तो बच गए और बाखी लोग सभी उसी आपदा में बह गए और इस आपदा का शिकार रामबाडा से पूरा में रस्ता यहां से आता था यहां से उपर जाता था, तरी यहां से आता था, यहां यह पूरी लेंड श्लाइड हुई काफी बड़ी, आप देख सकते हैं, और यह रस्ता पूरा खतम हो गया, आगे रस्ता तरीहां से कंटीनियू गड़ता है, यह लिंचोली है गाइस, यहां भी आपको काफी सारे कैम्प्स फगर रस्ते करने के लिए मिल जाएंगे, आप गजा वाल गजा पूर शॉटकट एप उससे मैं जा रहा हूं, जिससे आप दिख रहे हैं, पीछे पूरा यह वाला रस्ता जो है, यह बच जाएगा, अब यह वाला शॉटकट जो है, मुझे सीधा ऐसे करके वहा ले जाएगा, गाइस हम लोग जा रहे हैं इस शॉटकट से, जो कि यहां से सीधा होता हुआ जाता है, आप देख सकते हैं, वरना हमें जाना पड़ता है, पूरा गूम के यहां से, फिर इस पर पहाड पे उपर, फिर इस पूरे रास्ते को होते हुए, आगे जाके यह उसी रास्ते को जोइन करता, हम जा रहे हैं कुछ शॉटकट से, और यह पुराने कच्छे रास्ते बने हुए है, शॉटकट के, इन ही का सहारा है, और यह हमारे कुछ सब्सक्राइबर मिले, भाईया कहां से हैं आप लोग, जहां सीधा हैं, आप, जिनों लोग, अच्छा, बहुत बढ़िया भी है, बह अच्छे रास्ते से, जो की एक शॉटकट है, और सामने आप देख सकते हैं, कि यह इतनी खतरनाक खाई है, इतनी बड़ी लेंड्सलाइड है, कि इसके समने इंसान भी चींटी जशर लग रहा था, गाइस, मैं आचुका हूँ, ट्रेकिंग वाले रूट पर, बस पास में यह जा दूर नहीं है, लेकिना पीछे वो लेंड्सलाइड देख सकते हैं, जो लेंड्सलाइड होने के बाद में, जिसने रामबाडा में तबाही मचाई थी, दोनों माउंटेंस की जो बाद मिलके, इसी ने पहले रामबाडा को तबाह गिया, यह जो शॉटकट है, यह बरसातों के मतलब का नहीं है, यह पूर अरिया जो आप देख रहे हैं, यह ग्रेश्ट की आइस हो गया रखा है, और बारिश होने पर हंड्रेट परसेंट यहां से पानी आता होगा, यह अर अरो एल में इस को अफ़ाड़ करें तो बरसातों में ही इसको आवोइड गा रहे है है केदारनात मंदिर यहां से करीबंडेर से दो किलोमेटर दूर है और आप देख सकते हैं 360 view of केदारनात वैली जो कितनी खुबसूरत है मैं आपको बता नहीं सकता स्वर्ग इसी को कहते हैं दोस्तो अजय को अजय कर दोस्तों आपको और दोस्तों आपको अजय को आपको अजय को अजय को इस वेलकम टो गोड़ा पड़ाव यहीं सारे गोड़े रुक जाते हैं गोड़ा पड़ाव के पास में ही यह पूरा टेंट सीटी बना हुआ है जहां पर आपको टेंट मिल सकते हैं रहने के लिए जिनका चार्ज 300 रुपे से लेकर 1000 रुपे हो सकता है इस खूबसूरत नजारे के साथ हमें तर्शन होते हैं दूर से ही केदानात मंदिर के जैहो केदार बावा की आज के विलोग में गाईज इतना ही मिलते हैं कल आप से और आपको दिखाते हैं केदानात धाम थाओ थाओ जाओ जाओ झाओ टूर्य केद लिए केदार फेल्वि एविलोग आप